प्रॉब्लम आ जाती है किसी स्टूडेंट के ऊपर तो उसमें क्या क्या एक्शन लिया जाता है university के द्वारा और आप इन चीज़ों से कैसे बच सकते हो। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि यहाँ पे क्या क्या ऑफेंस होते हैं university में, जिसके हिसाब से आप इन चीज़ों में फंस सकते हो। तो सबसे पहले होता है बैड एकेडमिक प्रैक्टिस और फिर दूसरा आता है एकेडमिक ऑफेंस। तो बैड एकेडमिक प्रैक्टिस होती है वो थोड़ी उसके ऊपर, उसमें आपको ज़्यादा इतना भारी केस नहीं बनता है। उसमें सीन ये रहता है कि अगर आपने काम सही से नहीं किया या फिर रेफरेंस सही से नहीं किया किसी किसी को, जो आपका जो वर्क है असाइनमेंट का, उसको आपने सही से साइट नहीं कर रखा है या फिर जो कचरा कर रखा है, सही से काम नहीं किया, तो उसमें आपको बैड एकेडमिक प्रैक्टिस आती है और बहुत सारी चीज़ें होती हैं इनमें। तो वो अपनी अपनी university के हिसाब से आप देख सकते हो वहाँ पे उसकी वेबसाइट पे जाके। मैं आपको यहाँ पे एक बेसिक नॉलेज दे रहा हूँ। तो ये चीज़ें होती हैं, उसमें आपको फिर भी छोड़ दिया जाता है, वार्निंग देके या फिर ऐसा आपको बुलाया जाता है मीटिंग के लिए, फिर छोड़ दिया जाता है। लेकिन जो Plagiarism का जो सीन है ना, जो आता है ऑफेंस में, एकेडमिक ऑफेंस, तो एकेडमिक ऑफेंस में क्या होता है कि अगर मान लो आपके ऊपर केस बन गया एकेडमिक ऑफेंस का, जैसे कि मेरे ऊपर बना था, तो मेरा तो ये सीन हुआ था कि एकेडमिक ऑफेंस में ये हुआ था कि मेरा जो काम था वो मेन कंटेंट में Plagiarism नहीं आया था, जो रेफरेंस और कंटेंट टेबल है वो उसके ऊपर आया था। तो एक दूसरे स्टूडेंट से मैच कर रहा था, तो उन लोगों ने फिर मेरा जो मॉड्यूल टीचर है उन्होंने मेरा केस एपीओ को ट्रांसफ़र कर दिया था। एपीओ वो होता है जो कि आपका जो केस है ना उसको देखता है, उसका एपीओ मतलब एकेडमिक प्रैक्टिस ऑफिसर। तो जब ऐसा कुछ Plagiarism का या कुछ लफड़ा पड़ता है तो आपका मॉड्यूल लीडर जो होता है वो केस को एपीओ को ट्रांसफ़र करता है, फिर एपीओ देखता है कि केस कितना सीरियस है और उसके हिसाब से आपको Contact करता है, या तो फिर ईमेल आता है आपको कि ये ये सीन हो चुका है और आपको मीटिंग करनी है। तो मीटिंग क्या होती है, मीटिंग में आपको तीन ऑप्शन दिया जाता है। एक तो आप फेस टू फेस जाके मिल लो उनसे university में, फिर दूसरा ऑप्शन मिलता है मैं ऑनलाइन मीटिंग कर लूँ, ठीक है, और फिर तीसरा ऑप्शन था कि मैं एक स्टेटमेंट दूँ उनको जिनमें मैं उनको समझाऊँ कि आखिर ये जो असाइनमेंट बनाया था वो मैंने खुद ने बनाया है और मैंने किस तरीके से बनाया है और मैंने कोई चीटिंग या फिर कोल्यूजन नहीं किया है, ठीक है। तो वो सब चीज़ें मुझे उनमें स्टेटमेंट में लिख के उनको अच्छे से समझाना पड़ता है। तो मैंने वो स्टेटमेंट वाला ऑप्शन लिया क्योंकि देखो क्या होता है ना कि फेस टू फेस में कई बार हम इतने अच्छे नहीं होते हैं कम्युनिकेशन में, और मेरा थोड़ा कम्युनिकेशन का मैं मेरे को लग रहा था कि अगर यहाँ पर अगर कचरा हो गया तो हो सकता है कि मेरे ऊपर ज़्यादा स्ट्रिक्ट पेनल्टी लग जाए। तो मैंने स्टेटमेंट वाला ऑप्शन चूज़ किया। मैंने एडवाइस भी ली कई लोगों से जिनके ऊपर पहले ये आ, केस पड़ चुका था। तो हालांकि क्योंकि मेरा मेन कंटेंट में कोई Plagiarism नहीं था और मेरा खाली रेफरेंस और टे, टेबल ऑफ कंटेंट्स में था, जो कि Plagiarism के में इंक्लूड होता नहीं है, लेकिन मॉड्यूल लीडर को ये लगा कि हमने चीटिंग करी है। जो दो तीन लोग जिसका मेरे साथ मैच हो रहा था ना, वो भी एक्चुअली इंडियन ही था, तो हमने साथ में मिल के असाइनमेंट बनाया था। तो उसको ये लगा कि हमने चीटिंग करी है, फिर ऐसा कुछ कॉन्ट्रैक्ट चीटिंग जैसा कुछ सीन था, तो उसको ऐसा लगा। तो फिर मैंने उस स्टेटमेंट में सारा कुछ बताया कि ये मेरा ही खुद का वर्क है और जो जो मैंने जिस तरीके से बनाया था उसको सारा कुछ स्टेटमेंट में लिख के उसको ईमेल कर दिया। आपको एक डेट दी जाती है और उस डेट पे एक टाइम के हिसाब से आपको वो चीज़ें करनी पड़ती है। तो मैंने वो किया। तो अभी आज ही मेरा रिप्लाई आया कि मेरे ऊपर कोई पेनल्टी नहीं लगी है और जो मेरा मेन कंटेंट में कोई Plagiarism नहीं था, मेरे ऊपर कोई पेनल्टी या कोई एक्शन उन्होंने नहीं लिया और मेरे को उससे फ्री कर दिया। तो यही सीन होता है कि अगर आप खुद का काम कर रहे हो तो आपको अगर ऐसा सीन आ भी जाए, आपके ऊपर ऐसा केस बन भी जाए तो आप समझा सकते हो उनको स्टेटमेंट में, तो वो लोग आपकी बात मानेंगे। लेकिन ये चीज़ रिपीट रिपीट होती रहे, you know, अगर एक बार हो गया, दो बार हो गया, तो फिर वो लोग क्या है कि आपको थोड़ा स्ट्रिक्ट एक्शन ले सकते हैं, क्योंकि फर्स्ट टाइम में तो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स होते हैं तो वो लोग इतना सोचते हैं और आपको एक मौका देते हैं, ठीक है। लेकिन बात ये हो जाती है कि फिर जब आप रिपीट कर रहे हो किसी चीज़ को तो फिर उसमें वो आपके ऊपर एक्शन ले सकते हैं। तो अगर ऐसा कुछ हो भी जाए तो उनको अपनी बात अच्छे से समझाओ और ट्राई करो कि ऐसा कुछ दोबारा ना हो। एकेडमिक ऑफेंस होता है ना, वो उसमें क्या क्या चीज़ें आती है वो मैं आपको बताता हूँ। तो एकेडमिक ऑफेंस होता है जिसमें एक तो Contact चीटिंग आ जाती है। कॉन्ट्रैक्ट चीटिंग में होता है जैसे आप बाहर से किसी से बनवा रहे हो, और फिर एक होता है कल्यूजन, और जिसमें आप सब मिलके एक दूसरे को काम वाम दिखा रहे हो या फिर कुछ भी, तो उसमें भी आप फंस सकते हो। और अगर आप किसी को कॉपी करवा रहे हो तो आपके ऊपर और उसके ऊपर दोनों के ऊपर सेम पेनल्टी लगेगी। और किसी से मैच होता है या कुछ भी होता है तो वो फिर उसमें Plagiarism के अंदर आता है और उसमें आपको स्ट्रिक्ट पेनल्टी आपके ऊपर लग सकती है। कई बार तो स्टूडेंट्स को university से निकाल भी देते हैं या फिर उनको फेल कर देते हैं उस मॉड्यूल में, या फिर उनको उसका रिसीट ही नहीं देने दिया जाता है, ऐसा कुछ सीन होता है। और कई बार खाली रिसीट का ऑप्शन आपको दिया जाता है। तो ये सब चीज़ें होती है। और जब रिसीट भी होती है तो उसके ऊपर मार्क जो होते हैं ना वो कैप्ड हो जाते हैं। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखो। और यहाँ पे Plagiarism को बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट तरीके से मतलब कि वो लिया जाता है, तो आप इन चीज़ों का ध्यान रखो। यहाँ पे स्टूडेंट्स ध्यान नहीं देते हैं तो उसकी वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। और जब आप पास नहीं हो पाओगे ना किसी मॉड्यूल में, और अगर आप फेल हो जाते हो, ठीक है, तो फेल हो जाते हो तो आपको रिसीट देना पड़ता है। और जब सेकंड सेम में अगर रिसीट का क्या होता है ना कि सेकंड सेम में रिसीट के चक्कर में उनको एक्सटेंड करवाना पड़ता है। आजकल यूनिवर्सिटीज़ एक्सटेंड भी नहीं कर रही है वीज़ा, तो जब वीज़ा एक्सटेंड नहीं होगा तो आपका वीज़ा एक्सपायर हो जाएगा और आप, आपको वापस इंडिया जाना पड़ेगा, वहाँ से फिर आपको रिसीट देनी पड़ेगी। और फिर अगर आप इंडिया चले जाते हो तो आपको पी एस डब्ल्यू नहीं मिलेगा। सीधा सीधा सीन ये है कि अगर आप, आप फेल हो गए किसी मॉड्यूल में तो आपको रिसीट नहीं दिया जाए, रिसीट देने में टाइम लगेगा और फिर आप पी एस डब्ल्यू में आपकी दिक्कत आ सकती है। सीधा ये सीन है। तो आपको ट्राई करना है कि अगर आप यहाँ पे पढ़ने आ रहे हो तो पढ़ाई को थोड़ा सीरियसली लो और पढ़ो, डिग्री कंप्लीट कर लो, उसके बाद पी एस डब्ल्यू में आपको जो करना है वो करो, ठीक है, कोई रोक नहीं रहा है। लेकिन इन चीज़ों को थोड़ा सीरियस लो और इनके ऊपर ध्यान दो। तो आज का यही वीडियो इसी के ऊपर था कि Plagiarism को बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे स्ट्रिक्ट तरीके से ट्रीट किया जाता है और आपको ध्यान रखना है अगर आप यहाँ पे पढ़ने आ रहे हो, बीस पच्चीस लाख रुपए इन्वेस्ट कर रहे हो तो वो वेस्ट नहीं होने चाहिए, क्योंकि कम से कम आपको पी एस डब्ल्यू मिले, आप वापस उसमें काम करके वो पैसे अगर आप अर्न कर लो, ठीक है, तब तक तो ठीक है, लेकिन अगर आपने वो पैसे कमाए नहीं और आपको वापस इंडिया जाना पड़ा तो मतलब कितनी बड़ी प्रॉब्लम होगी आपके लिए। तो इन चीज़ों का ध्यान रखना है आप लोगों को। और अगर ऐसा और कोई इन्फॉर्मेशन वगैरह चाहिए हो तो आप कमेंट्स कर सकते हो, मैं उसके ऊपर भी वीडियो बना लूँगा।